इम्तिहान से फारिग होते ही अनवर को अबू ने कहा कि अब तुम सरोज कर लो। तब उसने मुलाजमत तलाश की और ड्यूटी पर जाने लगा। जैसा मेरे वालिद कहते, वो वैसा ही करता था। दिन में काम पर चला जाता और रात को हमारे घर आ जाता। जब कोई करीबी रिश्तेदार लड़का घर वालों के इतना करीब हो तो देखने वालों को यकीन हो जाता है कि इस करबत में मजीद कोई रिश्ता नाता जड़ने वाला है। मुझे भी यकीन हो गया कि वालिद मेरी शादी उसके साथ करने वाले हैं। इस वजह से मेरे दिल में उसके लिए जगह बन गई। एक दिन उनवर अपने सहन में दरख्त के नीचे करसी डाले बैठा इम्तिहान की तैयारी कर रहा था कि मैंने पूछ लिया, ये फरहाना कौन है जिसका नाम आपकी कापी पर लिखा है? उसने कहा कि जिसके पास मुरहम न हो उसको जख्म दिखाना बेवकूफ़ी है। वाकई मुरहम मेरे पास नहीं है। मैंने उसको जवाब दिया, वो तो इसी के पास होगा जिसने जख्म लगाया होगा। इस दिन के बाद वो बहुत संजीदा हो गया। मुझे भी दूसरों की ज़बानी पता चल गया कि फरहाना इसकी पहली मोहब्बत थी जिसको इसने बड़े किरदार की वजह से अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया था। उनवर का घर हमारे घर के बराबर में था। मैं रोज़ ही वहाँ जाती, उसकी किताबों पर लिखे हुए शार पढ़ती और जवाबी शार लिख देती। उसने ने कभी मुझे इस हरकत पर न टोका और न कोई जवाब दिया। मैंने जान लिया कि वो एक अच्छा इंसान है, हर आजमाइश में पास है। मुझे उस पर एतमाद हो गया। अबू अनवर को बहुत चाहते थे। वो भी मेरे वालिद पर जान नसार करता था। हमारे घर आकर अबू के साथ खाना खाता था। अगर वो न आता तो अबू से बुलाने खुद चले जाते। वो उसके बगैर खाना नहीं खाते थे। ताया और भतीजे की ये मोहब्बत देखकर सबको यकीन हो गया कि वो उसको ज़रूर दामाद बनाने वाले हैं। और मेरे बहन भाई अच्छे तालीमी उदारों में तालीम हासिल कर रहे थे। ये सब मेरी इस कुर्बानी की वजह से मुमकिन हुआ था, जो कुर्बानी मैंने अपने घर वालों की खातिर एक बूढ़े आदमी से निकाह करके दी थी।